जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका शिक्षा कंपटीशन क्लासेस में। दोस्तों आज की इस वीडियो में SSC GD भर्ती की बात करेंगे। दोस्तों SSC GD भर्ती को लेकर एक अफवाह चल रही है कि SSC GD की भर्ती रद्द कर दी गई है। ये अफवाह सात तारीख से शुरू हो गई है क्योंकि सात मई को एसएससी की तरफ से एक ऑफिशियल नोटिस जारी की गई थी। तो इस वीडियो में एसएससी की तरफ से जो ऑफिशियल नोटिस जारी हुई है उसको हम आपको डिटेल से दिखाएंगे और दिख, आपको बताएंगे कि SSC gd की भर्ती आपकी रद्द नहीं हुई है, सिर्फ पोस्टपोन्ड की गई है, क्योंकि ऑफिशियल नोटिस में SSC GD भर्ती के साथ एसएससी ने दो एग्जाम को भी आगे बढ़ाया है। तो चलिए पूरा आपको डिटेल से दिखा देते हैं। उसके लिए आपको गूगल क्रोम पे जाना है, आप किसी भी क्रोम ब्राउजर से सर्च कर सकते हैं, लेकिन ध्यान में रखिएगा आपको एसएससी की ऑफिशियल साइट में जाना है। उसके बाद देख लीजिए, पहले ही ऑप्शन में आपको क्लिक करना है, एसएससी का ऑफिशियल साइट है जो ओपन होगा तो एसएससी का ऑफिशियल साइट ही देख लीजिए ओपन हो चुका है। इसमें आपको नीचे आना है। नीचे आप आएंगे तो देखेंगे कि लेटेस्ट न्यूज़ जहां लिखा है, आप देख लीजिए लेटेस्ट न्यूज़ सात तारीख को नोटिस आई है, सात मई को। आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन जो आया है तो उसको आपको नोटिस जो आया है तो उसे आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपके सामने ये ओपन हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से ऑफिशियल नोटिस आया है, इंपॉर्टेंट नोटिस आप देख सकते हैं, इंपॉर्टेंट नोटिस। और आप सबसे नीचे आएंगे तो इसमें डेट लिखा होगा, आप देख सकते हैं डेट कि सात पाँच दो हज़ार इक्कीस यानी सात मई को ये ऑफिशियल नोटिस एसएससी की तरफ से आया है। देखें इसमें स्पष्ट बताया गया है कि वर्तमान में जो कोविड चल रहा है उसके कारण आपके दो एग्जाम पोस्टपोन किए गए हैं, ठीक है ना। SSC GD की जानकारी इसमें आपको नीचे दिया गया है। उसके पहले आप देख लीजिए दो एग्जाम के बारे में बताया गया है। एक आपका हायर सेकेंडरी लेवल यानी टेन प्लस टू लेवल का एग्जाम कैंसिल किया गया है, जो इक्कीस पाँच दो हज़ार इक्कीस से बाईस पाँच दो हज़ार इक्कीस यानी इक्कीस और बाईस मई को जो एग्जाम होना था उसे एसएससी ने अभी आगे बढ़ा दिया है, ये ध्यान में रखिएगा। तो जो ऑनलाइन आवेदन किए हैं इसके लिए तो उनका पेपर होगा, फिर से आपका एडमिट कार्ड आएगा और नई डेट आपको जानकारी एसएससी के ऑफिशियल साइट में दी जाएगी। उसके बाद आप देखिए एक ग्रेजुएट लेवल पेपर के बारे में बताया गया है कि इसको भी पोस्टपोन यानी आगे किया गया है, जो उनतीस मई से सात जून के बीच होना था, ठीक है, तो इसको भी आगे बढ़ाया गया है। अब देखें, अब आप इसमें देखेंगे कि नीचे सेकंड नंबर में आपका SSC GD भर्ती के बारे में बता रहा है कि फर्स्ट वीक यानी मई के फर्स्ट वीक में आपका एसएससी का ऑफिशियल लिंक ओपन हो जाता और ऑनलाइन आवेदन शुरू हो जाता, लेकिन कोविड नाइन्टीन के चलते वर्तमान में पूरे देश में फैला हुआ है, इसलिए इसको क्या कर दिया गया है, आगे बढ़ा दिया गया है। ध्यान रखिएगा, जब तक पूरे देश में कोरोना कंट्रोल नहीं होगा तब तक आपका ऑनलाइन आवेदन शुरू नहीं होगा। उम्मीद है कि जुलाई अगस्त तक जैसे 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 केसेस कम होंगे तभी आपका इसका ऑफिशियल लिंक ओपन होगा, क्योंकि एक राज्य नहीं पूरे देश में, ध्यान रखिएगा, पूरे देश में SSC GD की भर्ती एक साथ निकलती है, किसी एक राज्य की बात नहीं है कि मध्य प्रदेश में कंट्रोल हो जाएगा तो आपका शुरू हो जाएगा, कि उत्तर प्रदेश में कंट्रोल हो जाएगा तो आपका शुरू हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। पूरे देश का माहौल आपका सही होना चाहिए। साथ में हम आपको बता दें कि आपका ये सिर्फ पोस्टपोन्ड हुआ है, कैंसिल नहीं हुआ है। तो जो अफवाह फैल अफवाह फैल गई थी कि आपकी भर्ती कैंसिल हो गई है, तो ऐसा नहीं है, सिर्फ डेट आगे बढ़ाई गई है, ये ध्यान में आपको रखना है। साथ में बता दें जो एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो सोमवार से शनिवार आपको रात को आठ बजे डेली टेस्ट टेस्ट सीरीज मिलेगा, ये ध्यान में आपको रखना है। संविधान से शुरू कर रहा हूँ तो कल रात से आपका शुरू होगा, कल रात आठ बजे में पहला वीडियो आएगा, तो आप अच्छे से तैयारी कीजिए क्योंकि SSC GD का कट ऑफ हाई जाता है। आपने अगर पिछला कट ऑफ नहीं देखा है तो जैसे ही वीडियो समाप्त होगा तो आप कट ऑफ कैसे देख सकते हैं, तो आपके वीडियो के ऊपर आ जाएगा, तो आप देख लीजिएगा, तो आपको समझ में आ जाएगा कट ऑफ कितना हाई जाता है। वैसे भी जो पहले पेपर या फिजिकल दिए होंगे, फाइनल मेरिट से बाहर हुए होंगे तो उनको पता है, पर जो पहली बार जा रहे हैं तो अच्छे से जान लेंगे कट ऑफ हाई जाता है, वो भी पूरे देश का, अलग अलग राज्यों का अलग अलग कट ऑफ बनता है, सभी राज्यों का हाई जाता है। तो इस वीडियो में यही जानकारी देनी थी। अगर SSC GD से संबंधित आपको कोई और जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में बताएं, हम उसकी जानकारी आपको जरूर देंगे।